स्वाकत आपका आज की वीडियो में और आज हम बात करेंगे EWS category और DG category से related admissions के बारे में सबसे पहले तो आपको बता दूंगर आप जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो EWS category वो होती है जिसमें गरीब बच्चों के दाखिले किये जात देखरी होती है CST, OBC, HIV, PD, OB, C, OBC से पीडित बच्चे है उनका दाखिलास में किया जाता है और इसमें में चीज बताने वाले हों कि इसमें इसमें अड्मिशन कराने वाले जो बच्चे है उनको जो पैरेंट से जो जब लिए जह आने पर सकता है अब आपको बच्चे देजे ताकि, आपको आपके फायदे से जुड़ि हर खबर काल एक गलती कर दी तो आपको जेल की हवा खानी पर सकती है, आपके ख्लाव मुकर्मा धरज हो सकता है सबसे पहले तो यह जान लीजिए जब EWS category से related आपने form भरा है DG category का आपने form भरा है तो कोई document कोई भी कागजात आपको form भरते हुए जमा नहीं कराना होता दिखाना नहीं होता बस document की जो details होती है वो भरनी होती है और जो documents जो होते हैं जो original documents होते हैं उनकी जरूरत आपको तब पढ़ती है जब बच्चे का नाम आजाता है school में और school में आपको admission कराने के लिए जाना होता है तब आपको documents school वालों को show करने होते हैं, verify कराने होते हैं, correct कराने होते हैं आपने जो documents भरे थे, form भरते वक्त दिखाया, show किये थे, मतलब उनकी details भरी थी, वो documents आपके पास हैं या नहीं है तो आपको पता ही है कि EWS और डीजी कैटिगरी के admission है, वो nursery kager first class के शुरू हो चुके हैं तो इसमें वही लोग apply कर सकते हैं जो इसकी category में आते हैं, जो इसके लिए योग यह हैं आप ऐसा नहीं है कि आपके income ज्यादा है, आप जूटे certificate बना रहे हैं और अप इसके लिए apply कर देते हैं आप यह बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, आप पकड़े भी जा सकते हैं, आपके खिलाफ बहुत बड़ा मुकदमा हो सकता है अजर गरीब हैं, अगर कोड़े आप इसके लिए बारे में पता हैं, तो आप अपे जान पचान पाइदा मत प्धाईए आपके जान पाइदा जान पूंए जितने भी गरीब लोग हैं , प्लीज गर्पिया ऐस को बताईविया उनको बचले सकता जान बारकी ऐस का पाईद फोन से भढ़ सकते हैं तो आप नको बता सकते हैं कि उनके बच्चे भी आपके बच्चों की तरह ही बड़े बड़े स्कूल में पढ़ सकते हैं और इसी तरह से उनका फ्यूचर भी बहुत अच्छा हो सकता है जिसमी वो फीस नहीं बढ़ सकते हैं, उनके बच्चे उस स्कूल में जा सकते हैं, पूरा खर्चा इसका सरकार देखिए, तो आप उनके बच्चों के लिए फॉर्म बढ़ सकते हैं, देखिए, तो अगर आप किसी क्या भला करते हैं, तो कल आपका भी भला जरूर होगा, ये तो आप गरीबों की help कर सकते हैं आप ऐसा काम मत कीजिए जिससे आपका नुकसान हो आप फ्रॉड के चक्कर में मत पढ़िए दूसरों के सला मत दीजिए कि कोई फ्रॉड के थू यह काम करें और नकली certificate बनाए जूटे certificate बनाए जो इसके लाइक है क्रिप्यावनी की help आपको बता दे कि 2016 में ऐसे ही एक रैकट का भंडा फोड किया था और किया गया था जिसमें किसी ने किसी प्रिंसिपल और अंदर के जो लोग है उनकी मिली भगत से किसी ने जूटे documents की details दी थी और वैसा था नहीं वो बाब में पकड़े गए और फिर उनको सामना करना जिसे आप मुसीबत में फसें और आपको भी इनी सब मुसीबतों का सामना करना पड़े और कोई अगर आपसे एडवाइस बाग रहा है और आपको भी एडवाइस दे कि इसके लाइक है जो इसके योग है तो आप उनकी है तो यही जानकारी मुझे देनी थी अब मैं बता अरू आपको आपको नरसरी-केजी और फर्स ट्रास अधिक शुरू हो चुके हैं और एसके लाबावा जब भी फर्स्ट ख्लास क्लास तखी अडमिशन में भी शुरू होते हैं जैसे हुआ था पिछले साल भी तो वह जब फुछना चाहते है और कोई और जानकारी तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं मैं आपके help करने की पूरी कोशिश करूंगे अगर आपका कोई document नहीं बन रहा है आपके पास कागजात पूरे हैं तो आप 1076 में डैली में कॉल करके केजरी वाल की जो इसकी में उसका फायदा उठा सकते हैं घर बैठे documents बनवा सकते हैं लेकिन जो documents आपको बताए जाएंगे फोन पर वो documents आपके पास होने चाहिए जब फोन सायक आपके घर पर आते हैं तो कुछ और पूछना चाहते हैं इस दाखले की प्रक्रिया के बारे में तो पूछ सकते हैं comment box में आप आपके help करने की पूरी कोशिश करू होंगी तो वीडियो देखने के लिए रहें कि लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भीना भूलें